हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? आई होप सब लोग अच्छे होंगे। नए साल पे सब लोग अब बहुत ज़्यादा खुश होंगे और इस साल मेरी सबसे उम्मीद है कि आप सब लोग बहुत अच्छे से एग्जाम को क्लियर करेंगे। Welcome to Affairs Cloud learn to lead. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं 1 और 2 जैन के इकट्ठे Current Affairs को डिस्कस करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो दो बेस्ट इमेजेस, लेकिन आज हम डिस्कस करेंगे 10 से 11 बहुत इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखेंगे और जब जब वीडियो को देखेंगे साथ में वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक दो चीजें मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा जो कि अफेयर्स क्लाउड की सब्सक्रिप्शन के बारे में है कि आप हमारी अफेयर्स क्लाउड की जो पीडीएफ सब्सक्रिप्शन है, मतलब जो Current Affairs की सब्सक्रिप्शन है, वो आप किस तरह से बाय कर सकते हो। उसके दो मेथड्स हैं, या तो आप AffairsCloud.com slash current affair पे जा सकते हैं या फिर आप सीधा ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके वहां पे भी क्लिक कर सकते हैं, तो वहां से भी जो है वो आप सीधा लिंक पे पहुंच जाएंगे। तो आपको क्या प्रोवाइड करेंगे हम इसके अंदर, आपको डेली वाइज पीडीएफ मिलेगी। डेली वाइज पीडीएफ में हम दो तरह की पीडीएफ प्रोवाइड करेंगे। एक पीडीएफ में जो है वो थ्योरेटिकल Current Affairs होंगे, एक पीडीएफ में क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट के उसी दिन के Current Affairs आपको दिए जाएंगे। एक होगा वीकली पीडीएफ। वीकली पीडीएफ में current affair week wise arrange होंगे ताकि आप वीकली उसको रिवाइज कर सको। नेक्स्ट वीकली टेस्ट होता है जिसके अंदर जो है वो आप अपने आप को इवेल्युएट कर सकते हो कि हमें कितने Current अफेयर याद रहते हैं और कितनी की जरूरत है कि हम दोबारा से उसको रिवाइज करें। नेक्स्ट होगा मंथली पीडीएफ का सेक्शन, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन मैं मानता हूं क्योंकि इसमें हम आपको 5 तरह की पीडीएफ प्रोवाइड करते हैं, वो आप अपने अकॉर्डिंग यूज कर सकते हैं उसको। लाइक सबसे पहले है स्टडी पीडीएफ, जिसमें हम पूरे महीने के थ्योरेटिकल Current Affairs प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट होगा question and answer PDF. Question and answer PDF का मतलब है कि आप जो Current Affairs थ्योरेटिकली पढ़ोगे उसको हम क्वेश्चन एंड आंसर में कन्वर्ट करके देते हैं ताकि आप उसको रिवाइज कर सको और देख सको कि हम थ्योरेटिकली पढ़ के क्वेश्चन एंड आंसर के किस तरह से इवेल्युएट करेंगे। नेक्स्ट पॉकेट पीडीएफ, नाम से पता लग रहा है आप जल्दी जल्दी में Current अफेयर को रिवाइज करना चाहते हो एग्जाम से पहले, तो ये पीडीएफ आपके लिए बहुत जरूरी है। Next banking finance and economy PDF, और इसमें नाम से फिर से पता लग रहा है कि ये उन बच्चों के लिए खास करके तैयार की जाती है जो बैंकिंग का एग्जाम दे रहे हैं, लाइक आरबीआई का दे रहे हैं, एसबीआई का दे रहे हैं, आईबीपीएस का दे रहे हैं या फिर इंश्योरेंस सेक्टर का कोई एग्जाम दे रहे हैं, तो उसमें आपको हेल्प करेगा। नेक्स्ट होगा टॉप 100 Current अफेयर। जिस तरह से आपने हमारा अक्टूबर का वीडियो देखा, तो बहुत ही जल्दी हम नवंबर का, दिसंबर का वीडियो कवर करेंगे, तो उसमें आपको टॉप 100 Current Affairs का पीडीएफ मिलेगा जो हमने वहां पे डिस्कस भी की है। तो ये सारी चीजें आपको एक साथ जो है वो मिलेंगी। एक साथ का मतलब है ये सारी सब्सक्रिप्शन जो है वो कंबाइंड सब्सक्रिप्शन है और बहुत ही कम प्राइस पे हम आपको देख रहे हैं। और साथ ही साथ जो है ये जो हम बहुत कम प्राइस पे दे रहे हैं उसके ऊपर भी हम आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट प्रोवाइड कर रहे हैं। और ये एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको किस तरह से मिलेगा, अगर आप इस कोड को यूज करोगे ash10 तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट जो है वो मिल जाएगा। और गाइस आपको 2021 की, बहुत से बच्चे मैसेज कर रहे हैं 2021 की सर पीडीएफ की सब्सक्रिप्शन कैसे मिलेगी, कब आएगा, तो वो प्लान आपको जल्दी ही मिल जाएगा क्योंकि हमारी अफेयर्स क्लाउड की ऐप लॉन्च कर रहे हैं हम बहुत ही जल्दी, और मैं आपको डेट एक आधे दिन के अंदर अनाउंस करूंगा तो उसके अंदर आपको पता लग जाएगा।
तो हम स्टार्ट करते हैं फिर फर्स्ट एंड सेकंड जैन के Current Affairs. तो ये रहा हमारे पास पहला सेक्शन जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन है। तो उसमें पहला क्वेश्चन है हमारे पास, Indian Coast Guard ICG has signed MOU with how many Asian countries for cooperation in the maritime search rescue operations? तो इंडियन कोस्ट गार्ड ने जो है वो टाई अप किया है कितनी एशियन कंट्रीज के साथ कि हम जो हैं वो रेस्क्यू ऑपरेशंस को ज्वाइंटली किया करेंगे, कोई मैरीटाइम सिक्योरिटी है उसको ज्वाइंटली असेस किया करेंगे, मतलब हम एक दूसरे की हेल्प किया करेंगे और कोई भी प्रॉब्लम है तो ये सारी कंट्रीज जो है वो इकट्ठे होकर हेल्प कर सकती हैं। तो मैं कितनी एशियन कंट्रीज की बात कर रहा हूं, तो वीडियो को पॉज करें और आंसर को मेरे साथ मैच करें। आंसर क्या होगा इसका? सेवन एशियन कंट्रीज के साथ हमने ये पैक्ट जो है वो साइन किया है। तो आप यहां पे देख सकते हैं, Indian Coast Guard signs pact with seven Asian countries for cooperation in maritime search and the rescue. तो यहां देखो, ICG is conducting maritime exercise and training activities regularly with these countries. मतलब हमने इन सात कंट्रीज के साथ ही क्यों किया है? क्योंकि हम ऑलरेडी इनके साथ पहले से ही काफी एक्टिविटीज कर रहे हैं, लाइक हम बायलेटरल एक्सरसाइजेस कर रहे हैं, लाइक जापान के साथ कर रहे हैं, Philippines, Thailand, Myanmar, Sri Lanka, Indonesia, Vietnam. तो इन कंट्रीज के साथ हमने ये पैक्ट जो है वो साइन किए हैं। India is signatory to the International Convention on Maritime Search and Rescue seventeen, uh, 1979 ratified in May 2001. तो इंडिया ऑलरेडी जो है वो सिग्नेटरी मेंबर है International Convention on Maritime Search का। और आपने याद रखना है कि ये जो मैरीटाइम सर्च एंड रेस्क्यू है ये इंडिया में ही स्टैब्लिश किया गया था। इस control and coordinator by ICG ही इसको क्या करता है, कंट्रोल और कोऑर्डिनेट करता है। तो ये आपने याद रखना है। और इसके तीन रेस्क्यू सेंटर्स हैं, मुंबई है, चेन्नई है, पोर्ट ब्लेयर है। मतलब सारा का सारा जो है वो सदर्न एरिया में ही है, क्योंकि कोस्टल एरिया सदर्न ही है। और आईसीजी के बारे में याद रखना है, डायरेक्टर जनरल कौन है, कृष्ण स्वामी नटराजन। मोटो क्या है, मोटो भी आपने याद रखना है, व्याम रक्षमा। मीनिंग क्या है, वी प्रोटेक्ट, मतलब हम आपको जो है वो सहायता प्रोवाइड करेंगे। हेडक्वार्टर कहां पे, न्यू दिल्ली, लेकिन हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, डायरेक्टर जनरल कृष्ण स्वामी नटराजन या के नटराजन, किसी भी तरह से आप इसको याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Who won Tansen Samman 2020? Tansen Samman 2020 जो है वो किसको मिला है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में दोस्तों इसको मार्क कर लें और आंसर बहुत ही सिंपल है, वीडियो को पॉज कर लें और मेरे साथ आंसर को क्या करें, मैच करें। ये अवार्ड किसको मिला है और आंसर क्या होगा, वीडियो को पॉज करके आंसर को मैच करें। आंसर क्या होगा, बी आंसर होगा, पंडित सतीश व्यास इसका आंसर है। तो आप यहां पे देख सकते हैं मध्य प्रदेश में तानसेन म्यूजिक फेस्टिवल जो है वो ऑर्गेनाइज हुआ। कहां पे हुआ, ग्वालियर के अंदर इसको ऑर्गेनाइज किया गया। ये भी एक क्वेश्चन बनता है, याद रखना है। हम इसको वन लाइनर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में भी कवर करेंगे। और ये पांच दिन का इवेंट रहा जो ग्वालियर में हुआ, मध्य प्रदेश में हुआ। और बहुत ही इंपॉर्टेंट याद रखना है कि ये अवार्ड किसको मिला है, पंडित सतीश व्यास को मिला है। और तानसेन अवार्ड जो है वो हिंदुस्तानी म्यूजिक में अवार्ड दिया जाता है। और साथ ही साथ याद रखें इसमें एक लाख रुपए की धनराशि जो है वो दी जाती है। तो ये दो चीजें आपने इसमें याद रखनी है। तो यहां पे आप देख सकते हो और ये ग्वालियर मध्य प्रदेश में ऑर्गेनाइज किया गया। इस बार कौन सा था? नाइंटी सिक्स्थ एडिशन था जो ऑर्गेनाइज किया गया। और ऑर्गेनाइज किसने किया? द टॉम्ब ऑफ तानसेन, जो कि वहां पे बना हुआ है ग्वालियर के अंदर, वहीं पे जो है वो ऑर्गेनाइज किया गया। और इसमें पंडित सतीश व्यास जी को अवार्ड मिले, एक लाख रुपए दिए गए और ये हिंदुस्तानी म्यूजिक के अंदर दिया जाता है। तो दो तीन चीजें इस क्वेश्चन के अंदर याद रखनी है। तो फटाफट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Who received the eminent engineer award of 2020? बहुत इंपॉर्टेंट है, eminent engineer award for the year 2020 किसको मिला है? तो one of the most important question 2021 के स्टार्टिंग का आप कह सकते हो कि बहुत इंपॉर्टेंट Current Affairs मैं आपको करवा रहा हूं आज के, जिसमें आपको दो तीन क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जो हर एग्जाम में आपको मिल सकते हैं। और ये जो है वो इंजीनियर्स अवार्ड जो है वो किसको मिला है? तो मैं एक आपको हिंट देता हूं, वो रेलवे से बिलोंग करते हैं और पहले सीईओ बने हैं किसके? रेलवे के। तो ये भी आप याद रख सकते हो कि उनको सितंबर में जो है वो पहला रेलवे का सीईओ बनाया गया था रेलवे बोर्ड का। तो आंसर क्या होगा? वीके यादव। मतलब आंसर सब बच्चों को पता है, सब बच्चे अच्छे से आंसर कर रहे हैं, विनोद कुमार यादव। और जो बच्चे साथ साथ आंसर कर रहे हैं, मैं एक बात बता देना चाहता हूं उन बच्चों को कि उनका हमेशा क्वेश्चन याद रहेगा। तो साथ में क्वेश्चन करने का या आंसर करने का यही फायदा है कि आपको हमेशा याद रहेगा, चाहे आप गलत कर रहे हो, चाहे आपको नहीं आता, तो आप मैसेज जरूर किया करें साथ में, चैट बॉक्स में जरूर चैट में आंसर दिया करें। तो विनोद कुमार यादव इसका आंसर होगा। तो आप देख सकते हो Shri Vinod Kumar Yadav chairman and CEO हैं railway board, ministry of railways के अंदर, उनको ये प्रेस्टिजियस अवार्ड दिया गया जो अवार्ड है एमिनेंट इंजीनियर अवार्ड 2020। और इसमें एक क्वेश्चन आप और कवर कर सकते हो कि इंजीनियर डे कब मनाया जाता है। इंजीनियर डे सब बच्चों को पता है, मैंने करवाया था ये सितंबर की न्यूज में कि इंजीनियर डे जो है वो फिफ्टींथ ऑफ सितंबर को मनाया जाता है। मोक्ष गुंडम विश्वेश्वराय के नाम से जो है वो इसको सेलिब्रेट किया जाता है। उनकी बर्थ एनिवर्सरी है फिफ्टीन सितंबर को, उस टाइम पीरियड पे इंजीनियर डे जो है वो मनाया जाता है। और ये जो इंजीनियर अवार्ड है ये कौन सी इंस्टीट्यूशन प्रोवाइड करती है? The institution of electrical engineer जो है वो क्या करती है, इसको प्रोवाइड करती है। तो ये भी आप याद कर लें कि आईईटी की तरफ से, आईईटी की तरफ से इसको दिया जाता है, इंस्टीट्यूशन ऑफ इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स की तरफ से इसको दिया जाता है। और इसको institution of engineering and technology भी आप जो है वो मतलब उसी की एक संस्था है। तो इसको एस्टैब्लिश कब किया गया था? 1871 में। इसका हेडक्वार्टर जो है वो कहां पे मिलेगा आपको? हेडक्वार्टर मिलेगा स्टेवनेज यूनाइटेड किंगडम, मतलब इसका हेडक्वार्टर जो है वो यूनाइटेड किंगडम के अंदर है। और याद रखना है IET, institution of engineering and technology, और इसका पुराना नाम क्या था? इंस्टीट्यूशन ऑफ इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स। और बहुत बड़ी संस्था है और इंस्टीट्यूशन ऑफ इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स मात्र पूरे वर्ल्ड की एक ऐसी इंजीनियर्स इंस्टीट्यूशन है जिसके बहुत ज्यादा मेंबर्स हैं। ऑलमोस्ट जो है वो वन लाख सेवेंटी थाउजेंड मेंबर इसके हैं और वन फिफ्टी कंट्रीज से आते हैं। तो इसलिए याद रखना है कि इसका हेडक्वार्टर कहां पे है, आईईटी इंपॉर्टेंट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, what is the name of India's first indigenously designed and developed air droppable container which was recently tested?
तो एयर ड्रॉपेबल कंटेनर का आपने नाम बताना है कि क्या होगा, जो कि इंडिया में ही तैयार किया गया है और उसकी टेस्टिंग भी जो है वो की गई है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से एक क्वेश्चन बन जाता है ये हमारे पास कि कौन से आ, उसके कंटेनर की हम बात कर रहे हैं जो अभी अभी जो है वो टेस्ट किया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है। और आंसर क्या होगा, मेरे साथ बच्चे मैच करें, वीडियो को पॉज कर ले। आंसर क्या होगा? आंसर होगा सहायक एनजी। क्या होगा? सहायक एनजी। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि उस कंटेनर का हम यूज कर सकते हैं, लॉजिस्टिक को डिलीवर करने में यूज कर सकते हैं, किसी कंट्री को कोई सामान पहुंचाना है तो वहां पे उस एयर ड्रॉपेबल मतलब उसको गिरा सकते हैं वहां पे, तो वो कंट्री यूज कर सकती है उसको। तो नाम क्या होगा? सहायक एनजी। और किसने इसको डेवलप किया है ये भी आपने जो है वो साथ में क्या रखना है, याद रखेंगे। तो डेवलप वाली एजेंसी जो है वो कौन सी है? डीआरडीओ है, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। इन्होंने जो है वो इसको डेवलप किया है। हेडक्वार्टर कहाँ पे है डीआरडीओ का? न्यू दिल्ली। बच्चे फटाफट बेंगलुरु लगाते हैं, बेंगलुरु इज रॉन्ग। और चेयरमैन कौन है? जी सतीश रेड्डी। तो ये तो आप याद रख ही सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो DRDO Indian Navy conduct successful maiden trial Sahayak NG air droppable container. तो ये रहा सहायक एनजी। तो इसको ड्रॉप कर सकते हैं, इसमें आप सामान जो है वो पहुंचा सकते हैं, चीजों को आप बेच सकते हैं साथ में। तो इस तरह के जो है वो जो ड्रॉपेबल कंटेनर्स हैं ये बहुत ही हेल्पफुल होते हैं किसी भी कंट्री के लिए। तो आप ये देख देख सकते हो इकोनॉमिक टाइम्स की तरफ से इस न्यूज को भी कवर किया गया। Sahayak NG will reduce the requirement of ships to come close to the coast for collecting spare and the stores. तो कोई भी चीज चाहिए तो वो आप इन जो ड्रॉपेबल चीजें हैं इनमें डाल के जो है वो बेच सकते हो, ताकि शिप्स को जो है वो कोस्ट पे ना आना पड़े किसी भी चीज को लेके आने के लिए। तो Sahayak NG as an advanced version of Sahayak MK one, पहले भी हमारे पास सहायक एन के वन, लेकिन वो जीपीएस इनेबल्ड नहीं है, लेकिन इसमें जीपीएस भी जो है वो साथ में प्रोवाइडेड है। तो इसलिए जरूर याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और डीआरडीओ ने इसके क्या किया है, डेवलप किया है, इंडियन नेवी ने इसका परीक्षण किया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फटाफट। Which Indian space startup successfully test fired a solid propulsion rocket engine named Kalam 5? तो इसको याद कर लें, कलाम 5 नाम से कौन सी स्टार्टअप कंपनी जो कि एक प्राइवेट कंपनी है, उन्होंने सॉलिड प्रोपल्शन रॉकेट जो है वो तैयार किया है, उसमें सॉलिड फ्यूल के बेसिस पे उसको टेस्ट किया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि हम उसको जो है वो आगे भी यूज कर सकें, और इसरो के साथ मिलके जो है वो उन्होंने ये टेस्टिंग जो है वो सक्सेसफुली की है। और ये जो है वो याद रखना है कि दिसंबर 2021 में इसरो के साथ मिलके वो एक रॉकेट भी लॉन्च करने वाले हैं जिसमें सॉलिड प्रोपल्शन मटेरियल यूज किया जाएगा और उसका नाम होगा विक्रम वन। ये भी मैं आपको हिंट दे रहा हूं और आपके लिए क्वेश्चन भी है। तो विक्रम वन जो है वो ये प्राइवेट कंपनी जो है वो लॉन्च करेगी। और याद रखना है ये पहली प्राइवेट कंपनी है इंडिया की जिसने खुद डिजाइन किया है, डेवलप किया है और सॉलिड फ्यूल्ड रॉकेट स्टेज की जो है वो डेवलपमेंट की है। और आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा स्काई रूट एरोस्पेस। तो नाम को याद कर लें, स्काई रूट एरोस्पेस जो है वो इसका आंसर होगा। और बहुत से बच्चे आंसर जो है वो बिल्कुल सही कर रहे हैं, और जो बच्चे आंसर सही कर रहे हैं और उनसे मैं कहना चाहूंगा कि बहुत ही अच्छे चांसेस हैं कि आप जो है वो बहुत जल्दी अपना एग्जाम जो है वो क्लियर कर दें। लेकिन यार दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें, क्योंकि आपके लाइक और शेयर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है मेरे लिए, क्योंकि इन्हीं से जो है वो मैं मोटिवेट होता हूँ और इन्हीं से मोटिवेट होकर मैं आपके लिए अलग अलग तरह की चीज़ें लेके आ सकता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पिक्चर के अंदर Skyroot Aerospace successfully test fires a solid propulsion rocket range named as Kalam five, Kalam five. और स्काई रूट एरोस्पेस जो है वो एक हैदराबाद बेस्ड कंपनी है, मतलब एक प्राइवेट कंपनी है हैदराबाद तेलंगाना के अंदर। और इसके जो सीईओ हैं वो कौन है? पवन कुमार चंदाना। लेकिन नाम ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी अगर याद करना है, पवन मतलब हवा, और ये स्काई रूट भी कहां पे चलेगा? हवा में चलेगा। तो इसलिए आप थोड़ा सा याद रख सकते हैं, अदरवाइज कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो देख सकते हो फर्स्ट प्राइवेट कंपनी है जो सॉलिड फ्यूल रॉकेट स्टेज की टेस्टिंग करेगी, और ये इसरो के साथ मिलकर दिसंबर 2021 में विक्रम वन जो है मेडन रॉकेट उसको जो है वो करेगी, जिसमें जो है वो सॉलिड फ्यूल रॉकेट जो है वो यूज होगा। और कलाम फाइव जो है वो पहला है फाइव कलाम सीरीज का solid rocket motors, the other four rockets motors are expected to test in 2021। मतलब बाकियों को भी टेस्ट किया जाएगा, ये तो पहला है अभी, और भी चीजें जो है वो ये टेस्ट करेंगे, मतलब चार और भी बड़े हैं जिसको टेस्ट जो है वो किया जाएगा। और जो आप एक नाम और देख रहे हो ऑप्शन के अंदर जो कि अग्निकुल कॉस्मोस है, इसके लिए भी आप एक न्यूज याद कर सकते हो, सितंबर मंथ की है कि अग्निकुल ने अलास्का एरोस्पेस कॉर्पोरेशन के साथ मिलके, मतलब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की एक कंपनी के साथ मिलके एक अग्निबान रॉकेट का टेस्ट किया था, वो भी यूएसए के अंदर। तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि अग्निकुल कॉस्मोस भी बहुत ही बड़ी प्राइवेट कंपनी है, तो इसका नाम भी आप याद रख सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फटाफट। Recently Atal Bihari Vajpayee ji Institute of Medical Science and Research Centre inaugurated in which state? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में लेके चल रहे हैं क्योंकि एक जगह का नाम पूछा गया है इसके अंदर कि कहां पे जो है वो इसको खोला जा रहा है। तो नाम है Atal Bihari Vajpayee Institute of Medical Science and Research Centre, क्योंकि आपको पता है कि जिस तरह से मेडिकल सुविधाएं सेंट्रल गवर्नमेंट बनाने की ओर जा रही है और किस तरह से आगे बढ़ रही है, तो ये बहुत जरूरी है कि ये कहां पे जो है वो खोला जा रहा है। तो स्टेट पहले आपने बताना है, फिर मैं आपको एग्जैक्ट जगह बताऊंगा कि कहां पे उसको खोला जा रहा है। तो ये खोला जा रहा है दोस्तों कर्नाटका के अंदर। तो आंसर को सी को मार्क कर ले, और बहुत बच्चे आंसर बता ही चुके हैं ऑलरेडी, क्योंकि कर्नाटका ने तीन एग्रीमेंट जो है वो साइन किए हैं स्किल ट्रेनिंग प्रोवाइड करने के लिए यूथ को, ताकि उनको जॉब्स भी अलग अलग जगह पे मिल सके, खास करके अब्रॉड कैटेगरी के अंदर उनको जॉब्स मिल सके। तो ये कर्नाटका ने साइन किए हैं यूथ ट्रेनिंग के लिए। और साथ में याद करना है कि ये कॉलेज जो है वो कहां पे बनेगा, ये बनेगा कर्नाटका में। और कर्नाटका में अगर एग्जैक्ट प्लेस पूछ लें तो बेंगलुरु में इसको बनाया जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि कौन कौन से तीन पैक्ट जो है वो साइन हुए हैं, तीन एग्रीमेंट साइन हुए हैं। आईटीआई ट्रेंड यूथ, उनको और ट्रेन किया जाएगा कहां पे, पिन्ने इंडस्ट्रियल एसोसिएशन के द्वारा।
नेक्स्ट सेकंड एग्रीमेंट हुआ स्किल यूनिवर्सिटी बनाई जाएगी जो कि ट्रेन करेगी अलग अलग ट्रेड्स में ताकि उनको हर तरह का काम जो है वो सिखाया जा सके। और तीसरा एग्रीमेंट है कि learning foundation has come forward to the idea student for the entrepreneur. अब जो ट्रेनिंग लेंगे तो वो बाद में एंटरप्रेन्योर भी बन सकें, अच्छा बिजनेसमैन बन सकें, तो उसके लिए भी जो है वो उनको चीज़ें जो है वो करवाई जाएंगी। तो तीन एग्रीमेंट जो है वो साइन हुए हैं, लेकिन हमारे लिए एग्रीमेंट इंपॉर्टेंट नहीं है। Karnataka is important guys. Governor कौन है? वाजूभाई रुदाबाई वाला, तो चाहे ओनली वाजूभाई वाला याद कर लें। और कैपिटल आपको बताइए कि कौन सी है, बेंगलुरु है। चीफ मिनिस्टर मेरे ख्याल से सब बच्चों को पता होगा कौन है, येदियुरप्पा जी। तो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और कर्नाटका के नेशनल पार्क्स जरूर याद रखें दोस्तों, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स हैं। बांदीपुर नेशनल पार्क आपको यहाँ पे मिल जाएगा, यहाँ पे आपको बनेरघट्टा नेशनल पार्क मिल जाएगा, यहीं पे आपको धांधेली नेशनल पार्क मिल जाएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है Dandeli national park. Kali tiger reserve मिल जाएगा, कुद्रेमुख मिल जाएगा, नगरहोल मिल जाएगा। मैंने आपको छह नेशनल पार्क्स बताए हैं, याद रखने हैं सीरियल ऑर्डर में। Bandipur national park, Bannerghatta national park, Dandeli national park, यहाँ पे आपको कुद्रेमुख नेशनल पार्क मिलेगा, काली टाइगर रिजर्व मिलेगा, यहीं पे आपको नगरहोल नेशनल पार्क मिलेगा। तो ऐसे नहीं कि मैंने आपको छह के छह बता दिया, आपने मतलब हाथ रख के उसको याद कर लेना, ऐसा नहीं है। तो आपने सिर्फ रोज सुनते रहना है और मेरे साथ रिवाइज करते रहना है, क्योंकि डेली ऐसे क्वेश्चन जो है वो रिवाइज होते ही होते हैं। तो नेक्स्ट सेक्शन पे आते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन के ऊपर, और उसमें पहला क्वेश्चन है which state launched a mobile application Digi Nest. तो यहाँ पे कीवर्ड तो डिजी नेस्ट ही है, to enable people to have digital access to the directory of the state government. तो ये बहुत ही अच्छा है कि अगर आप किसी ऑफिसर या किसी भी डिपार्टमेंट से बात करना चाहते हो, किसी भी डिपार्टमेंट के अंदर किस बंदे से बात करना चाहते हो, तो आपको एक ऑनलाइन डायरेक्टरी जो है वो उस गवर्नमेंट की मिल जाएगी। तो ये कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया, ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है। और एक हिंट देता हूं आपको कि उसी स्टेट गवर्नमेंट ने रिसेंटली लॉन्च किया है कि अगर आप कोई स्कीम के अंदर चेंज चाहते हो, कोई भी स्कीम जो स्टेट गवर्नमेंट की चल रही है, तो आप हमें सुझाव दे सकते हैं, तो हम उस स्कीम को देखेंगे कि आपके सुझाव जो है वो अच्छे हैं या नहीं, तो उसके बेस पे हम स्कीम को बदल भी सकते हैं, उसमें कुछ चेंजेस कर सकते हैं। तो सब बच्चों ने आंसर जो है वो फटाफट लगा दिया है। तो आंसर इसका क्या होगा? आंसर होगा, मेरे साथ ऑप्शन को मैच करें, वीडियो को पॉज कर ले पहले, वीडियो को पॉज करोगे तो आंसर आराम से दे सकते हो। तो आंसर क्या होगा इसका? पंजाब होगा। पंजाब आंसर होगा। तो आप यहां पे देख सकते हो, Punjab CM launch DigiNest mobile application to digital access to the state government directory. तो सिंपल है, इसमें कुछ याद करने वाला नहीं है, लेकिन पंजाब आप याद कर सकते हैं। पंजाब की कैपिटल आपको पता है चंडीगढ़ है, और पंजाब और हरियाणा की कैपिटल कंबाइंड है। पंजाब के जो गवर्नर हैं वो आपको पता है वीपी सिंह बदनौर हैं, वहीं चंडीगढ़ के एडमिनिस्ट्रेटर हैं, और साथ ही साथ जो है वो पंजाब के चीफ मिनिस्टर कैप्टन अमरिंदर सिंह है। और वहां पे बहुत ही फेमस एक अबोहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपको मिलेगी, जहां पे आपको ब्लैक बक जो है वो मिल जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है which state launched Kisan Fasal Rahat Yojana crop relief scheme.
ताकि आ, कोई भी अगर फसल बर्बाद हो जाती है मौसम के कारण या किसी भी कारण, तो सरकार जो है वो भरपाई करेगी, सरकार जो है वो पैसा प्रोवाइड करेगी। तो आपने बताना है मैं कौन सी स्टेट गवर्नमेंट की बात कर रहा हूं। यहां पे स्टेट गवर्नमेंट की बात हो रही है। वीडियो को पॉज कर ले, आंसर को मैच करें। आंसर क्या होगा इसका? झारखंड होगा दोस्तों। आंसर क्या होगा? डी होगा। तो जो बच्चे सही बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। झारखंड क्रॉप रिलीफ स्कीम, किसान फसल राहत योजना, जो कि प्राइम मिनिस्टर इंश्योरेंस स्कीम है फार्मर्स की, वो रिप्लेस कर देगी। और कौन सी स्कीम को रिप्लेस कर देगी ये भी आप थोड़ा सा याद रख सकते हैं। तो क्योंकि ये स्टेट की अपनी स्कीम आ गई है तो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना यहाँ पे खत्म हो जाती है और किसान फसल राहत योजना जो है वो स्टार्ट हो जाती है। तो याद कर लें इसको। और झारखंड में आपको पता है कि जनरली पैडी होता है वहां पे, तो इसीलिए जो फार्मर्स का पैडी जो है वो खराब हो गया तो उसके लिए जो है वो इसको क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। सरकार उसके लिए क्या देगी, पैसा देगी। और नई स्कीम में कंपनसेशन मिलेगा पूरा, पूरी की पूरी फार्मर्स की सिक्योरिटी होगी, ताकि कोई भी क्रॉप डैमेज होता है नेचुरल हैजार्ड्स के कारण तो उसके कारण आपको जो है वो पूरी भरपाई की जाएगी। तो याद रखना है कौन सी स्कीम खत्म हो जाती है झारखंड में, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना खत्म हो जाती है, ये बिल्कुल खत्म हो जाएगी और नई स्कीम आ जाएगी किसान फसल राहत योजना। और झारखंड के बारे में पता है आपको, चीफ मिनिस्टर हेमंत सोरेन जी हैं और गवर्नर द्रौपदी मुर्मू जी मुर्मू जी हैं और कैपिटल कौन सी है, रांची। तो याद रखना है governor Draupadi Murmu ji, chief minister Hemant Soren और कैपिटल कौन सी है, रांची। तो झारखंड का एक नेशनल पार्क दोस्तों याद कर लेना जाते जाते, बेतला नेशनल पार्क। कौन सा? बेतला नेशनल पार्क, जो कहां पे मिलेगा आपको, झारखंड के इन मिलेगा, जहां पे टाइगर है, इंडियन बाइसन आपको मिल जाएगा और बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये जो कोयल रिवर वहां से निकलती है, खास करके नॉर्थ कोयल रिवर, वो वहीं से निकलती है, बेतला नेशनल पार्क। नेक्स्ट आते हैं, which solar energy firm has signed agreement with Delhi government and Kendriya Vidyalaya Sangathan to solarize schools in Delhi. तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है कि सोलर एनर्जी फर्म का नाम बताना है आपने, जो दिल्ली गवर्नमेंट के या केंद्रीय विद्यालय संगठन के जितने भी स्कूल्स हैं उसको क्या करेगी, सोलर पावर से जो है वो इक्विप करेगी। मतलब सोलर पावर वहां पे यूनिट्स लगेंगे ताकि बिजली को बचाया जा सके और न्यू और रिन्यूएबल एनर्जी का यूज किया जा सके। किसके साथ ये साइन हुआ है? तो बहुत ही सिंपल आंसर, मेरे साथ आंसर को मैच करें, वीडियो को पॉज कर लिया करें। आंसर क्या होगा? ओक रिज एनर्जी। तो इसके साथ ये टाई अप हुआ, तो थोड़ा सा नाम याद रखना और कुछ नहीं याद रखना। और इसमें थाउजेंड स्कूल्स का टारगेट रखा गया कि हमने इसको सोलराइज कर देना है। तो सोलर पावर प्लांट्स लगेंगे जो थाउजेंड स्कूल्स के लिए लगाए जाएंगे। ओक ब्रिज एनर्जी ने ये टाई अप किया है केंद्रीय विद्यालय के साथ और दिल्ली गवर्नमेंट के साथ। तो इसमें कुछ याद रखने वाली बात नहीं है, लेकिन दिल्ली गवर्नमेंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि यहाँ पे अरविंद केजरीवाल जी चीफ मिनिस्टर हैं और अनिल बाइजल जी लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये दिल्ली की सोलर पॉलिसी है जो 16 से 20 तक चल रही है। थाउजेंड स्कूल्स और एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को 2022 तक जो है वो क्या कर देना है, सोलराइज कर देना है। इससे इलेक्ट्रिसिटी बिल भी कम होंगे और इसमें लोगों के ऊपर बर्डन भी कम होगा और खास करके बच्चों की फीस के ऊपर भी जो है वो इफेक्ट पड़ सकता है, क्योंकि बिजली का बिल कम आएगा तो बाय डिफॉल्ट स्कूल्स अपने आप ही फीस जो है वो कम कर देंगे। तो पहले ये गवर्नमेंट स्कूल्स के, लेकिन बाद में प्राइवेट स्कूल्स के ऊपर भी ये लागू किया जाएगा, तो याद रखना है। और बाद में जो एडिशनल सरप्लस होगी बिजली वो आप सेल भी कर सकते हैं, तो ये भी एक सोलर पावर का इनिशिएटिव रहता है साथ में।
नेक्स्ट आते हैं, who has released report on trend and progress of banking in India 2019-20। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, मैंने वेरी इंपॉर्टेंट में डाल लिया इसको, लेकिन फिर भी आप इसको इंपॉर्टेंट में भी डाल लोगे या नहीं भी याद करोगे तो भी आप आंसर इसका बता सकते हो आराम से। आंसर क्या होगा दोस्तों इसका? आंसर बहुत ही सिंपल है, क्योंकि कौन जो है वो बैंकिंग इन इंडिया सेक्टर के बारे में बहुत अच्छे से बचा सकता है और वो बता सकता है आपको RBI, reserve bank of India से कौन अच्छा जो है वो बैंकिंग सिस्टम के बारे में बता सकता है। तो किस तरह से बैंकिंग सिस्टम आगे बढ़ रहा है, किस तरह से जो है वो कोऑपरेटिव बैंक्स का दौर चल रहा है, किस तरह से डिजिटलाइजेशन हो रही है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट कम हो रहे हैं, बढ़ रहे हैं, वो सारी चीजें जो है वो इन्होंने यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी है। और इसमें याद रखना है कि जो gross non performing asset ratio है, मतलब जिसको हम जीएनपीए कहते हैं, gross non performing assets ratio of banks, वो डिक्लाइन हो गई है। पहले वो 9.1% सी टोटल एसेट जितने भी थे by the end of the March 2019, but अब by the end of March 2020 वो 8.2% हो गया। मतलब एनपीए किसी ना किसी तरह से जो है वो बिल्कुल कम हो गया है और सितंबर में आते आते वो और भी कम हो गया। तो ग्रॉस एनपीए जो है वो क्या हो गया, अब रिसेंटली कम हो गया। तो इतना थोड़ा सा आप याद रख सकते हो, ठीक है। तो अग, अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। आरबीआई यहाँ पे आपने याद रखना है, आपको सबको पता है कि गवर्नर कौन है, शक्तिकांत दास हैं, हेडक्वार्टर आपको पता है मुंबई है। और रिसेंटली रिसेंटली इनके एक डिप्टी गवर्नर अपॉइंट किए गए, मैं क्वेश्चन कवर करवा चुका हूं। एम राजेश्वर राव जो है वो इनके एक डिप्टी गवर्नर जो है वो अपॉइंट किए गए हैं। तो चार डिप्टी गवर्नर होते हैं, चारों की चारों पोजीशन फिल्ड हैं। कौन कौन लगा दिए गए हैं? एक तो लगा दिए गए हैं Bibhu Prasad Kanungo, Mahesh Kumar Jain, Michel Debapatra and M Rajeshwar Rao. तो चार डिप्टी गवर्नर्स आरबीआई के याद रखने हैं। तो आप यहां पे देख सकते हो trending and progressive banking in India 2019-20। Next, government approved 1 year extension of chairman of space commission and secretary of department of space. Who is this person? तो आपने बताना है। वैसे तो क्वेश्चन बहुत सिंपल है क्योंकि आपको पता है कि चेयरमैन स्पेस कमीशन वही हैं जो इसरो के हेड हैं, मतलब secretary of department of space भी वही हैं, क्योंकि डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट है जो कि मोदी जी खुद संभालते हैं। तो आपने याद रखना है कि कौन है उसके हेड। तो आंसर बहुत ही सिंपल हो गया, के सिवान। तो के सिवान जी का टाइम पीरियड जो है वो एक साल जो है वो बढ़ा दिया गया है। वैसे इनका टाइम पीरियड जो है वो 14 जैन 2021 को खत्म हो रहा था, लेकिन अब जाके जो है वो 14 जैन 2022 तक होगा। तो के सिवान जी का टाइम पीरियड एक साल बढ़ा दिया गया है, तो याद रखना है। और इसरो का आपको हेडक्वार्टर पता ही है, बेंगलुरु कर्नाटका। तो आप यहाँ पे देख सकते हो के सिवान जी बहुत ही स्माइलिंग करते हुए, लेकिन कुछ टाइम पीरियड जब हमारा मिशन चल रहा था आ, तो उसमें जो है वो मोदी जी के साथ कुछ इमोशनल मूवमेंट्स आपने देखी, लेकिन आ, बहुत ही आ, आप कह सकते हो कि बड़े साइंटिस्ट में इनका नाम जो है वो लिया जाता है। नेक्स्ट आते हैं, who won the gold icon award in the category excellence in digital governance.
under the ministry और any department under sixth digital India award 2020। ये सिक्स्थ डिजिटल इंडिया अवार्ड जो आप यहाँ पे देख रहे हो वर्ड, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अवार्ड्स में से एक है जो कि डिजिटल, जो इंडिया को डिजिटल बनाने की कैटेगरी में दिया जाता है और ये प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद की तरफ से दिए गए। और इसी अवार्ड को जो है वो पहले किसी और नाम से जानते थे, लेकिन अभी जो है वो इसका नाम जो है वो क्या कर दिया गया, इसका कर दिया गया डिजिटल इंडिया अवार्ड। और किसी भी मिनिस्ट्री और किसी भी डिपार्टमेंट की कैटेगरी में किसने गोल्ड आइकन का अवार्ड जो है वो जीता है, तो आंसर बहुत सिंपल है इसका। आंसर क्या होगा इसका, डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट, कि उन्होंने भी डिजिटलाइजेशन बहुत अच्छे से की है और वो डिपार्टमेंट कौन सा, डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट, उन्होंने गोल्ड आइकन जो है वो यहाँ पे जीता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये अवार्ड किसने दिया, president of India Ramnath Kovind ji ने इस अवार्ड को दिया है। तो आप यहाँ पे भी देख सकते हैं कि ये जो आपदा संपूर्ति पोर्टल है वो बिहार गवर्नमेंट का, उन्होंने सिल्वर आइकन जीता है इनोवेशन इन पेंडेमिक के अंदर। हरियाणा ने प्लेटिनम अवार्ड जीता है वो डिजिटल गवर्नेंस किसी स्टेट या यूटी कैटेगरी के अंदर, और तमिलनाडु ने गोल्ड आइकन अवार्ड जीता है किसी स्टेट और यूटी कैटेगरी में। तो हरियाणा ने प्लेटिनम मेडल जो है वो जीता है। तो बाइनियल दिया जाता है, दो साल के बाद दिया जाता है, 2010, 12, 14, 16, 18 और अब 20 में यह अवार्ड जो है वो दिया गया। तो आप यहाँ पे कुछ कैटेगरी देख सकते हो, लेकिन सब याद करने की जरूरत नहीं, एक बार साइट को विजिट कर लें और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट से जो है कुछ नोट कर लें, मैं आपको नोट करवा देता हूँ। जैसे इनोवेशन इन पेंडेमिक में प्लेटिनम आइकन अवार्ड जो है वो जीता है, वो जीता है ई संजीवनी ने, जो कि एक नेशनल टेलीमेडिसिन सर्विस थी जो सरकार ने स्टार्ट की थी। सिल्वर आइकन आपदा संपूर्ति ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। मिनिस्ट्री में अगर आप देखोगे, मैं बता चुका हूँ, department of post gold icon जीत चुका है। E committee of the supreme court जो है वो ये प्लेटिनम अवार्ड जो है वो जीत चुकी है। तो डिपार्टमेंट यहाँ पे दो हैं, तो ये याद करने की जरूरत नहीं है। तो एक्सीलेंस ऑफ डिजिटल में हरियाणा सबसे आगे है, प्लेटिनम अवार्ड जीता है। तमिलनाडु ने गोल्ड मेडल जीता है। उत्तर प्रदेश और वेस्ट बंगाल ने जो वो सिल्वर मेडल को जीता है। ऐसे ही एक्सीलेंस इन डिजिटल डिस्ट्रिक्ट तो याद करने की जरूरत नहीं है डिस्ट्रिक्ट। ओपन डाटा चैंपियन नहीं याद करने की जरूरत, ना ही एग्जाम्पलरी प्रोडक्ट याद करने की जरूरत है। याद क्या करना है, ज्यूरी चॉइस अवार्ड ये याद करना है, आरोग्य सेतु ऐप को जो है वो ज्यूरी चॉइस अवार्ड जो है वो दिया गया है। तो सिर्फ दो तीन कैटेगरी को आपने याद करना है, अदरवाइज सब याद करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट आते हैं, which ministry launched global Pravasi Rishta portal and mobile application to connect Indian diaspora across the world. तो बाकी लोगों के साथ कनेक्ट हो सके, जो ग्लोबल कम्युनिटी इंडिया की बाहर बैठी हुई है तो वो भी इंडिया के साथ कनेक्ट हो सके, तो ऐप और एक पोर्टल जो है वो लॉन्च किया गया। किस मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया, जिसका नाम है ग्लोबल प्रवासी रिश्ता। तो कौन सी मिनिस्ट्री कर सकते हैं, बहुत ही simple question, ministry of external affairs के द्वारा किया गया है और ये नाम है ग्लोबल प्रवासी रिश्ता पोर्टल एंड मोबाइल एप्लीकेशन, ताकि इंडियन डायस्पोरा को कनेक्ट कर सकें। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर ने लॉन्च किया है ग्लोबल प्रवासी रिश्ता पोर्टल और मिनिस्टर ऑफ स्टेट कौन है, वी मुरलीधरन, उन्होंने इसको जो है वो लॉन्च किया है।
और 3.12 करोड़ लोग जो हैं, मतलब 3.12 करोड़ जो हैं वो लोग जो है वो जुड़ सकते हैं इंडियन कम्युनिटी के साथ। ये इनिशिएटिव जो है वो यहाँ पे लिया गया है। तो इससे जब भी कभी कोई इमरजेंसी सिचुएशन आती है, जब जब भी कोई ग्लोबल डायस्पोरा जो हमारा बाहर बैठा हुआ है तो उसको हमारी ज़रूरत है, तो वो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री से आराम से बात कर सकता है इस ऑनलाइन एप्लीकेशन और पोर्टल के थ्रू। तो ये अच्छा इनिशिएटिव जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर की तरफ से लिया गया है। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की तरफ और उसमें हम डिस्कस करेंगे पहला question, Kerala governor release the book Sabarimala Vijnanakosam, who is the author of this book. तो केरला के गवर्नर ने जो है वो एक बुक को लॉन्च किया है और जिसका नाम है साबरीमाला विज्ञान कोशम या कोशम। तो इसका मतलब होता है साबरीमाला तो आपको पता है, विज्ञान कोशम मतलब इंसाइक्लोपीडिया। तो उस बुक के ऑथर कौन है और केरला के गवर्नर ने उस बुक को जो है वो रिलीज किया है, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और केरला के गवर्नर आपको पता है आरिफ मोहम्मद खान है जिन्होंने इसको रिलीज किया है। तो आंसर क्या होगा? आंसर जो है वो बहुत ही सिंपल है कि किसने इस बुक को लिखा है। कीजिए नाम को याद रखना है और आप चैट बॉक्स में आंसर को कीजिएगा और आंसर क्या होगा इसका, के एस विजयनाथ। तो इसलिए आपको याद रखना है विजना कोशम साबरीमाला। तो ये बुक जो है वो इन्होंने लिखी है। तो केरला के गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान, उन्होंने इस बुक को रिलीज किया साबरीमाला के नाम से बाय के एस विजयनाथ। और के एस विजयनाथ को आप देख सकते हो पिक्चर के अंदर, तो यूनिफॉर्म पहने हुए, क्योंकि वो आ, अगर आप देखोगे इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस हैं, मतलब आईजीपी हैं क्राइम ब्रांच के केरला के अंदर, तो इसका मतलब बहुत ही बड़ी पोजीशन पे हैं। तो आ, इसलिए जो है वो केरला के गवर्नर आप यहाँ पे देख सकते हो आरिफ मोहम्मद खान, उन्होंने इस बुक को लॉन्च किया है। और खास करके इसमें शिवा पार्वती का जो टेम्पल है, शिवलिंग है, उसके बारे में जो है वो बात की गई है, तो याद रखना आपने। नेक्स्ट आते हैं John Fulton Reid. John Fulton Reid former cricketer of which country passed away. तो ये भी जस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी में आपने याद रखना है, नाम को याद कर लें। फ्यूल्टन रीड जो है वो कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, तो क्रिकेटर, और बिलोंग करते हैं न्यूजीलैंड से। कहाँ से बिलोंग करते हैं? न्यूजीलैंड कंट्री से जो है वो बिलोंग करते हैं। तो थोड़ा सा आपने याद रखना है। और one of the famous cricketers में से रहे हैं और ऑकलैंड में ही इनका जन्म हुआ था और न्यूजीलैंड में ही, और नॉर्थ आइलैंड का जो पार्ट है वहां पे इनका जन्म हुआ था। और न्यूजीलैंड के लिए टेस्ट कैप्टन भी जो है वो रह चुके हैं ये। तो थोड़ा सा याद रखें बस, न्यूजीलैंड के क्रिकेटर हैं, उनका फोटो आप देख सकते हो यहाँ पे, former New Zealand batsman John F Reid passed away. Next आते हैं वन लाइनर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की ओर, और उसमें पहला है IAS officer P Ravi Kumar appointed as thirty eight chief secretary of Karnataka. तो बाय डिफॉल्ट अगर आप कर्नाटका से बिलोंग करते हैं तो ये न्यूज मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए, और नाम है पी रवि कुमार, और उनको अपॉइंट किया गया क्योंकि इससे पहले टीएम विजय भास्कर थे, वो रिटायर हो चुके हैं, तो इनको लगा दिया गया कर्नाटका का। तो कर्नाटका के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं, तो ज्यादा इस न्यूज के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। Next, Jamnalal sons private acquired private limited acquires 51% equity share capital of Mukund Sumi special steel limited. तो कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर से एक बार न्यूज को पढ़ा होगा तो आंसर देना आसान होगा।
Next, IDBI Bank to sell 23% stake in IDBI Federal Life Insurance Company to Ageas Insurance International NV। तो ये भी एक आप कह सकते हो कि ओवरटेक है, तो आप देख सकते हो यहाँ पे कि किसने कौन सी कंपनी को ओवरटेक किया, लेकिन फिर से ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। Next, cabinet approves MOU between India and Bhutan on cooperation in the peaceful uses of outer spaces. तो आउटर स्पेसेस में जो है वो आ, किस तरह से हम जो है वो अपनी कोऑर्डिनेशन बना के रखेंगे, ये टाई अप जो है वो कौन सी कंट्री के साथ हुआ है, ये टाई अप हुआ है भूटान के साथ। तो इसको थोड़ा सा याद रख लें कि किसके साथ टाई अप हुआ है, भूटान। भूटान के प्राइम मिनिस्टर आपको पता है आ, लोते शेरिंग जी हैं, कैपिटल थिम्पू है, करेंसी जो है वो इंडियन रूपी भी वहां पे चलता है, और भूटानीस भूटानीस नगुलत्रुम भी चलता है, नगुलत्रुम नगुलत्रुम, तो ये याद रख सकते हैं। और आउटर स्पेसेस में ये टाई अप जो है वो हुआ है peaceful use of outer spaces. Next, 96th edition Tansen Sangeet Samaroh का मैं बता चुका हूं कहां पे आयोजित हुआ, ग्वालियर के अंदर। Next, cabinet approves industrial corridors nodes at Krishnapatnam and the Tumakuru. मतलब एक इंडस्ट्रियल कॉरिडोर जो है वो बनाया जा रहा है, कौन सी दो स्टेट्स के अंदर बनेगा ये, कृष्णापट्टनम मतलब मैं बात कर रहा हूं आंध्र प्रदेश की, और दूसरा मैं यहां पे बात कर रहा हूं किसकी, यहां पे बात कर रहा हूं तुमकुरु मतलब कर्नाटका की बात कर रहा हूं। तो एक इंडस्ट्रियल कॉरिडोर जो है वो यहां पे बनाया जा रहा है, तो याद करना है इसको, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब आते हैं थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर के क्वेश्चन के आंसर देने की बारी आ चुकी है। क्वेश्चन था, which is the India's first city to have fulfilled 100% of its energy needs during the day with solar energy। पूरे दिन में सोलर एनर्जी का यूज करेंगे 100%, तो वो कौन सी है, क्योंकि जो हमारे प्रेसिडेंट है रामनाथ कोविंद जी रिसेंटली वहां पे विजिट करके आए हैं, तो आंसर क्या होगा इसका, दीव होगा, दमन एंड दीव इसका आंसर होगा। तो मार्क कर ले दमन एंड दीव। नेक्स्ट आप देख सकते हो, who received the Stefan Edberg sportsmanship award in 2020 ATP awards. तो आंसर इसका बहुत ही सिंपल था और जिन बच्चों ने आंसर दिया वो बिल्कुल सही दिया। तो आंसर क्या होगा, राफेल नडाल। सब बच्चों ने आंसर बहुत सही दिया और मैं बहुत ही जल्दी उन बच्चों को नाम भी यहाँ पे लिया करूंगा जो डेली आंसर जो है वो देते हैं। तो आंसर क्या होगा इसका, राफेल नडाल होगा। और ये चौथी बार इस अवार्ड को जो है वो जीत चुके हैं, मतलब आ, मतलब फोर्थ टाइम ओवरऑल हो चुका है। 2018, 19, 20 में लगातार जीता है तीन बार, और एक बार 2010 में उन्होंने ये अवार्ड जो है वो जीता था। और इसमें आप याद रख सकते हो दमन एंड दीव को कि जो स्वच्छ सर्वेक्षण है 2019 का, उसमें जो यूटी की कैटेगरी में जो सबसे आगे था वो कौन सा था, दमन एंड दीव। तो ये भी आप याद रख सकते हैं। तो गाइज ये थे हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो दो क्वेश्चंस हम डिस्कस कर रहे थे उसके आंसर हो चुके हैं। अब आते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के ऊपर, और क्वेश्चन ऑफ द डे है who recently become the youngest mayor of India on December 2020। तो दिसंबर 2020 में कौन यंगेस्ट मेयर ऑफ इंडिया जो है वो बन चुका है, मात्र 21 साल, मतलब 21 इयर्स ओल्ड हैं। तो आपने आंसर जो है वो कमेंट बॉक्स में बताना है और मैं आंसर इवेल्युएट करता हूं। आप बच्चों को पता है मैं हर बच्चे के कमेंट पढ़ता हूं, पॉजिटिव भी नेगेटिव भी। पॉजिटिव मैं ले लेता हूं, नेगेटिव छोड़ देता हूं।
और यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है कि सब्सक्राइब करोगे तो ही जो है हमें भी मोटिवेशन मिलेगा और आपको भी वीडियोस ऑन टाइम मिलती रहेंगी। और बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिल सके। और गाइज यार 700 प्लस लाइक्स हमें चाहिए जो कि आप नहीं प्रोवाइड कर रहे हो, तो ये मेरे आपसे जो है वो रिक्वेस्ट है कि आप जो है वो लाइक ज़रूर करके जाएं वीडियो को। और ये अफेयर्स क्लाउड का प्रॉमिस है कि अगर आप इसी तरह से Current Affairs को करते रहे तो कोई भी Current Affairs हम नहीं छोड़ेंगे और आपके सारे Current Affairs जो है कवर कर देंगे, जिससे आपका कॉन्फिडेंस 101% बूस्ट होगा। और गाइस ये एक बहुत ही अच्छी बात है कि 90% Current Affairs जो है वो हमारे ही Current Affairs से कवर किए जाते हैं और आपके लिए ये बहुत अच्छा है कि आप हमारे ऊपर फुल ट्रस्ट जो है वो कर सकते हो। Thank you guys for watching this video. आराम से रहें, खुश रहें और कोई टेंशन नहीं लेनी। लाइफ जो है वो ज़्यादा सीरियस नहीं है, ना ही ज़्यादा सीरियस लेनी है, सिर्फ खुश रहना है ताकि आप अच्छे से जो है वो सारी चीज़ों को कवर कर सकें। Thank you guys, take care, have fun.